हेलो स्टूडेंट्स, Current Affairs की क्लास में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम 6 अप्रैल 2024 के कुछ महत्वपूर्ण, कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट Current Affairs हो सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, जिसमें हम 6 अप्रैल 2024 के कुछ महत्वपूर्ण समाचार जो डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़ेस हैं, चाहे वो इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बन रही हैं, चाहे वो नेशनल न्यूज़ है, चाहे वो राष्ट्रीय राज्य सरकार के इनिशिएटिव या प्लान या स्कीम से कोई न्यूज़ आ रही है, तो वो हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में हम शुरुआत करेंगे अंतर्राष्ट्रीय समाचार के साथ, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कुछ बैंक और वित्तीय समाचार, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कुछ रक्षा समाचार जो हम डिफेंस से रिलेटेड जो रिसेंटली न्यूज़ बन रही हैं वो कवर करेंगे, विज्ञान और प्रौद्योगिकी से रिलेटेड, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में कोई न्यू इनोवेशन हुआ है उससे रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ बनती हैं, स्पोर्ट्स इवेंट, खेल समाचार, रिसेंटली अगर कोई खेल कंडक्ट किया गया है, कोई स्पोर्ट्स हुआ है या कोई अवार्ड्स दिया गया है, कोई पुरस्कार दिया गया है, वो डिस्कस करेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट की, केंद्र सरकार की या जो यूनियन कैबिनेट है उसकी कोई स्कीम्स अगर रिसेंटली न्यूज़ में है तो वो हम राज्य समाचार में कवर करेंगे। उसके बाद हम लास्ट में देखेंगे पुरस्कार, सम्मान समाचार और क्लास के लास्ट में हम डिस्कस करेंगे सारांश और समरी कि आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण कवर किया है। So the image used in our slide deck are for educational purpose only. We respect the intellectual property right of the original creator and owner of these images. If you are the owner of any of the image used in this deck and have any concern or issue, please contact us at sathee at the rate I I T K dot A C dot in. We shall remove the images. हमारे स्लाइड डेक में उपयोग की गई छवियां केवल शैक्षणिक उद्देश्य के लिए हैं। हम इन छवियों के मूल रचनाकारों और मालिकों के बौद्धिक संपदा अधिकारों का सम्मान करते हैं। यदि आप इस डेक में उपयोग की गई किसी भी छवि के मालिक हैं और आपको कोई चिंता या समस्या है तो कृपया SATHEE at the rate I I T K dot A C dot in पर हमसे संपर्क करें। हम छवियों को हटा देंगे। सो स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ के साथ, अंतर्राष्ट्रीय समाचार के साथ, जिसमें हमारी सबसे पहला समाचार है 2024 का अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस। तो संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस प्रतिवर्ष 5 अप्रैल को मनाया जाता है ताकि प्रेम और अंतरात्मा के साथ शांति की संस्कृति के निर्माण के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाई जा सके। मानव अंतरा-, अंतरात्मा के मूल्य को समर्पण करने और एक बेहतर दुनिया की आकांक्षा का उत्सव मनाने का यह दिन होता है। 2024 में 5 अप्रैल को पांचवा अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस मनाया गया है। तो इस प्रस्ताव को बहरीन में संयुक्त राज्य द्वारा कब स्थापित या कब अपनाया गया था? 2019 में पहली बार अपनाया गया था। क्लियर? नेक्स्ट इंटरनेशनल न्यूज है।
जर्मन की एसिड शोमेर को सीबीडी की कार्यकारी सचिव नियुक्त किया गया। सीबीडी क्या है? कन्वेंशन ऑन बायोलॉजी डाइवर्सिटी। तो जैव विविधता संधि जो है उसकी अभी सी बेसिकली एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी किसको अपॉइंट किया गया है? एस्ट्रिड शोमेकर को। तो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटरेज ने जर्मनी की एस्ट्रिड को जैव विविधता संधि के सचिवालय की आठवीं कार्यकारी सचिव नियुक्त किया है। शोमेकर जर्मनी से पहली कार्यकारी सचिव है और अक्टूबर 2024 में कोप सोलह शिखर सम्मेलन से पहले अपनी भूमिका संभालेंगी। उनका मुख्य कार्य कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता ढांचे को क्रियान्वित करना है। शोमेकर जैव विविधता योजना के चार लक्ष्य को प्रमाणित देगा। संरक्षण और पुनर्स्थान, प्रकृति के साथ समृद्धि, लाभों का निष्पक्ष विश्लेषण और निवेश और सहयोग के ऊपर ये काम करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट है, यूएई का मकसद विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी। तो यूएई का जो मकसद है वो अभी क्या करेगा? विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। तो मकसद यूएई की एक प्रमुख स्वच्छ ऊर्जा company world future energy summit की मेजबानी करेगी। क्लियर? तो शिखर सम्मेलन 16 से 18 अप्रैल तक अबू धाबी राष्ट्रीय प्रदर्शनी केंद्र में आयोजित किया जाएगा। डब्ल्यू एफ ई एस एक महत्वपूर्ण वैश्विक कार्यक्रम है जो भविष्य की ऊर्जा, स्वच्छ प्रौद्योगिकी और स्थिरता पर केंद्रित है। इस कार्यक्रम में विभिन्न चर्चाएँ, मंच और सक्रियताएँ शामिल होंगी। क्लियर? नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ UNESCAP, which is United Nation Economical and Social Commission for Asia and Pacific region. संयुक्त राष्ट्र एशिया और प्रशांत के लिए आर्थिक और सामाजिक आयोग ने अभी एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें कहा गया है कि 2030 में गर्मी के तनाव के बीच भारत 5.8% दैनिक कार्य घंटे खो देगा। सो रिपोर्ट में सुझाव दिया गया कि जलवायु परिवर्तन के कारण कृषि सब्सिडी में वृद्धि हो सकती है क्योंकि भारत में कुल कृषि आय का 20% हिस्सा कृषि सब्सिडी से आता है। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के पाँच क्षेत्रीय आयोगों में से एक यूएनईएससीएपी है। रिपोर्ट सरकार के लिए जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से निपटने के लिए सस्ती और दीर्घकालीन वित्त पोषण और आवश्यकताओं पर भी जोर देती है। नेक्स्ट है बैंक और फाइनेंस से ये सिंगापुर, डेनमार्क और यूएस दुनिया में व्यापार करने के लिए सबसे अच्छे स्थान E I U B E R की रिपोर्ट के अनुसार। तो इकोनॉमिकल इंटेलिजेंस यूनिट ने अपनी बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग जारी की है जिसमें सिंगापुर बिजनेस के मामले में लगातार सोलहवें वर्ष टॉप पर रहा है। डेनमार्क और संयुक्त राज्य अमेरिका क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं और यहाँ से आपको भारत का स्थान रखना है। भारत का स्थान कितना रहा है? इक्यावन रहा है।
ग्रीस, कतर और भारत ने वैश्विक स्तर पर अनुकूल व्यापारिक वातावरण प्रदान करने में महत्वपूर्ण प्रगति की है। चीन ने सबसे महत्वपूर्ण गिरावट का अनुभव किया, 11 स्थान नीचे गिरते हुए इसके व्यापक परिदृश्य में चुनौतियों को दर्शाता है। क्लियर? तो इकोनॉमिकल इंटेलिजेंस यूनिट की बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग है, जिसमें भारत का इक्यावनवां स्थान रहा है और उसके साथ साथ सिंगापुर कौन से स्थान पर रहा है? सोलहवें स्थान पर। सिंगापुर पहलवे स्था, पहले स्थान पर रहा है लगातार सोलहवें साल। क्लियर? नेक्स्ट बैंक और फाइनेंस से है। आरबीआई ने अभी रिसेंटली क्या किया है? आरबीआई ने सट्टा व्यापार को रोकने के लिए मुद्रा डेरिवेटिव विनियम को 3 मई 2024 तक क्या कर दिया है? स्थापित कर दिया है। सो भारतीय रिजर्व बैंक ने एक्सचेंज ट्रेडिंग करेंसी डेरिवेटिव विनियम के कार्यान्वयन को 3 मई 2024 तक स्थगित कर दिया है। नियम केवल उन व्यापारियों को मुद्रा डेरिवेटिव में व्यापार करने की अनुमति देते हैं जिनके पास अंतर्निहित विदेशी मुद्रा जोखिम है, जिससे कंपनियों को मुद्रा जोखिम के खिलाफ हेजिंग में सहायता मिली है। व्यापार मात्र में संभावित गिरावट की चिंताओं के बीच स्थगन अल्पकालीन राहत प्रदान करता है। संशोधित नियम आरबीआई के रुपये को स्थिर करने के प्रयासों के साथ मेल खाते हैं, विशेष रूप से जून से वैश्विक सूचना में भारत के ब्रांड शामिल होने से पहले। क्लियर? नेक्स्ट है, गोयनका सात भारतीयों में शामिल हैं जिन्हें वर्ल्ड इकोनॉमिकल फोरम द्वारा young global leader community the class 2024 से नामांकित किया गया है। तो अभी क्या किया है, वर्ल्ड इकोनॉमिकल फोरम ने अपना young global leader community the class 2024 का बीसवां संस्करण जारी किया है। आरपी संजीव गोयनका समूह के उपाध्यक्ष शाश्वत गोयनका व्यापार श्रेणी से चुने गए चार भारतीयों में से एक है। अन्य भारतीयों में अर्जुन भारतीय, प्रिया अग्रवाल हेबर, अद्वैत नायर, शरद विवेक सागर, भूमि पेडनेकर और रिचा वाजपेयी शामिल हैं। यंग ग्लोबल लीडर फोरम की स्थापना 2004 में की गई थी और ये 40 वर्ष से कम आयु के उभरते हुए नेताओं का चयन करता है। क्लियर? नेक्स्ट है, पूर्व RBI deputy governor Rakesh Mohan WBG की आर्थिक सलाहकार पैनल में नियुक्त। तो विश्व बैंक ने भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व डिप्टी गवर्नर राकेश मोहन को अपनी आर्थिक सलाहकार पैनल में नियुक्त किया है। निकोलस सर्टन पैनल की अध्यक्षता करेंगे और इंदरमीत गिल सह अध्यक्ष होंगे। पैनल के सदस्यों का कार्यकाल दो साल का होगा और अनुसंधान एजेंडा और कार्य पर विश्व बैंक समूह को ये सलाह देंगे।
तो राकेश मोहन वर्तमान में नई दिल्ली में centre for social and economical programme में प्रेसिडेंट एमिरिटस हैं। तो याद रखना आरबीआई गवर्नर हैं पूर्व राकेश मोहन, जिन्हें अभी क्या किया गया है, वर्ल्ड बैंक ग्रुप में आर्थिक सलाहकार पैनल के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट, मनसुख मंडाविया की 2025 तक यूरिया आयात समाप्त करने की योजना है। तो भारत का लक्ष्य 2025 के अंत तक यूरिया जो इंपोर्ट करते हैं उसको खत्म करना है। योजना में घरेलू उत्पाद को बढ़ावा देना और वैकल्पिक उर्वरकों को प्रोत्साहित करना शामिल है। यह पहल देश की आयात पर महत्वपूर्ण निर्भरता के जवाब में है। भारत की वार्षिक यूरिया मांग का लगभग 30% वर्तमान में आयात से पूरा होता है। और 2025 तक मनसुख मंडाविया जी जो ministry of health and government के अंदर आते हैं, अभी उनका प्लान है कि इसको क्या कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा, इंपोर्ट बंद कर दिया जाएगा, उसकी जगह हम कोई डोमेस्टिक प्रोडक्ट या ऑल्टरनेटिव फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट, बैंकिंग एंड फाइनेंस में अपॉइंटमेंट से है मिनेश शाह जी हैं, जिनको अभी एनसीडीएफआई के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। एनसीडीएफआई क्या है? भारत राष्ट्रीय सहकारी डेयरी महासंघ लिमिटेड। क्लियर? तो एनसीडीएफआई राष्ट्रीय स्तर की शीर्ष डेयरी सहकारी संस्था है। चुनाव सहकारी संस्था की मजबूत नेतृत्व के प्रति प्रतिबद्धता को भी उजागर करता है। तो याद रखना, Minesh Shah national cooperative dairy federation of India limited के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। नेक्स्ट, आरबीआई ने आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और एलआईसी हाउसिंग फाइनेंशियल बैंक पर जुर्माना लगाया है। तो आईडीएफसी बैंक पर ऋण और अग्रिम सावधानी और अन्य प्रबंधन पर कुछ निर्देशों का पालन न करने के लिए एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। बैंक ने उचित परिश्रम के बिना एक सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को अवधि ऋण स्वीकृत कर दिया था। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस को भी नियामक अनुपालन न करने के लिए दंड का सामना करना पड़ा। नेक्स्ट, आरबीआई ने एक्सचेंज ट्रेड फॉरेक्स डेरिवेटिव के नए नियमों के कार्यान्वयन को स्थगित किया है। तो अभी हमने पढ़ा है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने एक्सचेंज ट्रेडेड फॉरेक्स डेरिवेटिव के लिए नए नियमों के कार्यान्वयन को तीन मई तक स्थगित कर दिया है। ये नियम प्रारंभ में शीघ्र ही प्रभावी होने के लिए निर्धारित किए गए थे। उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि बाजार में भाग लेने वालों के पास वास्तविक विदेशी मुद्रा जोखिम हो। विलंबन ने दलालों को ग्राहकों से अनुबंध समाप्त करने का आग्रह करने के लिए प्रेरित किया, क्योंकि वे बाजार की गतिशीलता में महत्वपूर्ण बदलाव की भी उम्मीद कर रहे हैं। तो आरबीआई ने एक्सचेंज ट्रेडेड फॉरेक्स डेरिवेटिव के लिए नए नियमों के कार्यान्वयन को स्थगित किया है। नेक्स्ट है, जम्मू और कश्मीर बैंक ने पे मार्ट इंडिया के साथ मिलकर वर्चुअल एटीएम सुविधा शुरू की है। तो जेएनके बैंक है और उसके साथ साथ क्या पे मार्ट है, दोनों क्या करेंगे, वर्चुअल एटीएम सुविधा शुरू कर रहे हैं। तो यह सेवा ग्राहकों के लिए स्थानीय खुदरा विक्रेता के माध्यम से बिना कार्ड के नगद निकासी को सक्षम बनाती है। यह पहल विशेष रूप से जम्मू और कश्मीर और लद्दाख जैसे क्षेत्रों को लाभान्वित करती है। सहयोग का उद्देश्य पारंपरिक एटीएम तक सीमित पहुँच वाले क्षेत्रों में बैंकिंग सुविधा को बढ़ाना है।
नेक्स्ट है, आरबीआई ने वित्त वर्ष 25 के लिए सीपीआई मुद्रास्फीति को 4.5 परसेंट पर प्रक्षेपित किया है। तो आरबीआई मौद्रिक नीति समिति ने वित्त वर्ष 25 के लिए सीपीआई मुद्रास्फीति को साढ़े चार परसेंट पर अनुमानित किया है। गवर्नर शक्तिकांत दास ने मध्यम मुद्रास्फीति बनाए रखने के महत्व पर ज़ोर दिया। प्रक्षेपण में तिमाहियों के दौरान अपेक्षित उतार चढ़ाव शामिल है। इस उपाय का उद्देश्य आर्थिक स्थिति सुनिश्चित करना। तो याद रखना, आरबीआई ने वित्त वर्ष 2025 के लिए सीपीआई मुद्रास्फीति को साढ़े चार परसेंट पर रखा है। नेक्स्ट डिफेंस न्यूज़ है सागर कवच। बेसिकली एक्सरसाइज है सागर कवच। तो सागर कवच एक 2024 तो लक्षद्वीप में तटीय सुरक्षा अभ्यास क्या होने जा रहा है? एक से दो अप्रैल तक आयोजित किया जाएगा। तो अभ्यास में भारतीय नौसेना, भारतीय तटरक्षक बल, समुद्री पुलिस, मत्स्य पालन, सीमा शुल्क और अन्य सुरक्षा एजेंसियों की संपत्तियों को शामिल किया जाएगा। इस तटीय सुरक्षा हितकारों के बीच बेहतरीन तैयारी, प्रतिक्रिया तंत्र और निगरानी क्षमताओं को प्रदर्शन किया जाएगा। 2024 के राज्य स्तरीय द्विवार्षिक तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का पहला संस्करण केरल और माहे के 20 से 21 मार्च 2024 तक आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है S F C which is strategic force command और उसके साथ साथ बात हो रही है डीआरडीओ की। तो दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम क्या है, अग्नि प्राइम, उसका सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। ये परीक्षण कहाँ से किया गया? ओडिशा में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप है, वहाँ से इसका परीक्षण किया गया। तीन अप्रैल को दोनों फोर्सेज ने मिलकर अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है। अग्नि प्राइम एक दो चरणीय कैनिस्टर युक्त ठोस प्रणोदक बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसकी रेंज 1000 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर तक है। यह दोहरी अनावश्यक नेविगेशन और मार्गदर्शक प्रणाली से सुसज्जित है और अग्नि श्रृंखला की मिसाइल का छठवां संस्करण है। तो याद रखना है एसएफसी और डीआरडीओ का दोनों ने सफल परीक्षण किया है अग्नि प्राइम का। कहाँ से हुआ ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है, उड़ीसा के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने आकाशतीर नियंत्रण और रिपोर्टिंग सिस्टम का समावेश शुरू किया है। तो भारतीय सेना ने अपनी वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के लिए स्वदेशी आकाशतीर नियंत्रण और रिपोर्टिंग सिस्टम का समावेश शुरू कर दिया है। परियोजनाओं को आत्मनिर्भर भारत पहल के तहत भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया। प्रारंभिक नियंत्रण केंद्र का बैच 4 अप्रैल 2024 को बीएल गाजियाबाद से शुरू किया गया था। आकाश तीर को वायु रक्षा नियंत्रण और रिपोर्टिंग प्रक्रिया को स्वचालित करने के लिए डिजाइन किया गया है, जो चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में भी संचालन क्षमताओं को बढ़ाता है।
क्लियर? नेक्स्ट डिफेंस से ये भारत वायुसेना को पहला स्वदेशी क्रैश फाइटर टेंडर प्राप्त हुआ। तो तीन अप्रैल को भारतीय वायुसेना को पहला स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित क्रैश फायर टेंडर प्राप्त हुआ है। नोएडा स्थित एक एमएसएमई फर्म द्वारा दो सौ इक्यानवे करोड़ रुपए के अनुबंधन के तहत सीएफटी का निर्माण किया गया था। भारतीय वायुसेना आत्मनिर्भरता और आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ रही है, जिसका लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत को प्राप्त करना है। इंडियन एयरफोर्स भी डीआरडीओ के साथ मिलकर हल्के लड़ाकू तेजस जैसे उद्यम मध्यम लड़ाकू विमान बनाने पर काम कर रही है। क्लियर? तो याद रखना, पहला विकसित क्रैश फायर टेंडर जो बेसिकली स्वदेशी है वो भारतीय वायुसेना को प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट डिफेंस है ये वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ाना। भारतीय सेना ने आकाशतीर प्रणाली को शामिल किया है। तो भारतीय सेना ने स्वदेशी आकाशतीर प्रणाली को शामिल करना शुरू कर दिया है। यह इसकी वायु रक्षा क्षमताओं में एक महत्वपूर्ण प्रगति को दर्शाता है। आकाशतीर प्रणाली एक स्वचालित वायु रक्षा नियंत्रण और रिपोर्टिंग पोर्टल है। भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड द्वारा विकसित इसका उद्देश्य सेना की वायु रक्षा इकाइयों को एकत्रित करना ताकि संचालन की दक्षता में वृद्धि हो सके। नेक्स्ट है कृत्रिम सूर्य। तो अभी कोरिया ने क्या किया है, अड़तालीस सेकंड का वैसे जनरली इसका टाइम था, अड़तालीस सेकंड के लिए क्या किया गया है, एक कृत्रिम सूर्य बनाया है जिसने 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस पर प्लाज्मा को बनाए रखने का काम किया है। पिछला रिकॉर्ड 2021 में 30 सेकंड का था, जो इस बार तोड़कर कितने सेकंड हो गया है, 48 सेकंड हो गया है। के स्टार ने उच्च संरोधन मोड को 100 सेकंड से अधिक समय तक बनाए रखा। उपकरण का उद्देश्य 2026 तक 300 सेकंड के लिए 100 मिलियन डिग्री के प्लाज्मा तापमान को बनाए रखना है। नेक्स्ट साइंस एंड टेक्नोलॉजी से है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की रिपोर्ट पिछली रिपोर्ट छोटे द्वीपीय डिजिटल राज्यों पर डिजिटल परिवर्तन को उजागर करती है। तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने छोटे द्वीपीय डिजिटल राज्य डिजिटल कैसे सीड्स विकास को उत्प्रेरण कर सकता है शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट छोटे द्वीपीय विकासशील राज्यों के लिए डिजिटलीकरण की परिवर्तनकारी क्षमता को उजागर करती है। यह डिजिटल परिवर्तन के लिए दीर्घकालीन योजना, रणनीतिक सोच और समर्पित वित्त पोषण की आवश्यकता पर जोर देता है। रिपोर्ट तकनीकी सहयोग, डिजिटल परियोजना और एसआईडीएस युवाओं के एक वैश्विक सर्वेक्षण से अंतर्दृष्टि प्राप्त करती है। तो रिपोर्ट याद रखनी है। नेक्स्ट है स्पोर्ट्स न्यूज। तो अभी पेरिस ओलंपिक होने वाली है, तो पेरिस ओलंपिक में क्वालिफाई करने के लिए मीराबाई चानू भारत की एकमात्र वेट लिफ्टर बनी है। तो मीराबाई चानू ने आईडब्ल्यूएफ वर्ल्ड कप 2024 में महिलाओं के उनचास ग्राम डिवीजन के ग्रुप बी ने तीसरे स्थान पर रहते हुए पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई किया है। 2024 आईडब्ल्यूएफ वर्ल्ड कप 31 मार्च से 11 अप्रैल 2024 तक फुकेत थाईलैंड में आयोजित किया जा, जा रहा है। मीराबाई आईडब्ल्यूएफ महिला उनचास किलोग्राम ओलंपिक क्वालिफिकेशन रैंकिंग में दूसरे स्थान पर है। उन्होंने 2020 टोक्यो ओलंपिक में महिलाओं की उनचास किलो उनचास किलोग्राम श्रेणी में रजत पदक भी जीता था। नेक्स्ट स्पोर्ट्स से अगर मैं बात करूँ, बिल्किस मीर पेरिस ओलंपिक जूरी में पहली भारतीय महिला। तो जम्मू और कश्मीर की केनिस्ट बिल्किस मीर पेरिस ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। वह इस सम्मान को प्राप्त करने वाली भारत की पहली महिला हैं। भारतीय ओलंपिक संघ के पत्र के माध्यम से नियुक्ति को आधिकारिक रूप से सूचित किया गया है। यह भारतीय महिलाओं के खेल में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर भी है। क्लियर? नेक्स्ट है 2024 के लिए विकास और शांति के लिए खेल का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो 2024 के लिए अगर मैं बात करूँ तो 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए खेल का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। खेल और शारीरिक गतिविधियों के समुदाय पर सकारात्मक प्रभाव को यह दिन मान्यता देता है। 2024 के लिए आईडीएसडीपी का वैश्विक विषय शांतिपूर्ण और समावेशी समाज के संवर्धन के लिए है। खेल लोगों को एकजुट करने और सामाजिक परिवर्तन को बढ़ावा देने की अनूठी क्षमता पर भी जोर देता है। नेक्स्ट है नेक्स्ट कार 90 nationalnews की अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने भारत की पहली स्वदेशी कार टी सेल थेरेपी को लॉन्च किया है। तो 4 अप्रैल की ही बात है, 4 अप्रैल को मुंबई में आईआईटी बॉम्बे में कैंसर उपचार के लिए भारत की पहली स्वदेशी chimeric antigen receptor T cell therapy का शुभारंभ किया गया बाय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के थ्रू। भारत उन पहले विकासशील देशों में से है जिनके पास स्वदेशी कार टी और जीन थेरेपी प्लेटफॉर्म है। थेरेपी को आईआईटी बॉम्बे, टाटा मेमोरियल अस्पताल और Immunodiap cell therapy private limited के बीच सहयोग के माध्यम से विकसित किया गया है। नेक्स्ट कार 19 को पुनरावृत्ति प्रतिरोधक बी कोशिका लिम्फोमा और ल्यूकेमिया के उपचार के लिए केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन से मंजूरी मिल गई है। नेक्स्ट अडानी ग्रुप एनर्जी 10,000 मेगावाट अक्षय ऊर्जा को पार करने वाली भारत की पहली कंपनी बन गई है। तो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड 10,000 मेगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को पार करने वाली भारत की पहली कंपनी बनी है। एजीएल ने यानी अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने गुजरात के कच्छ में खड़वा में 2000 मेगावाट सौर क्षमता को चालू करने के इस मील के पत्थर को हासिल कर लिया है। एजीएल का परिचालन पोर्टफोलियो अब दस हजार नौ सौ चौंतीस मेगावाट में शामिल है, जिसमें सात हजार तीन सौ तिरानवे मेगावाट सौर, 1401 पवन और 2140 पवन सौर हाइब्रिड क्षमता शामिल है।
कंपनी का लक्ष्य 2030 तक 45 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता का निर्माण करना है, जिससे गुजरात के खवड़ा में 30,000 मेगावाट का सौर संचय संयंत्र शामिल है। क्लियर? तो याद रखना अडानी ग्रीन एनर्जी ने क्या किया है, गुजरात में 10,000 मेगावाट अक्षय ऊर्जा बेसिकली एक संयंत्र स्थापित किया है, जिससे अब वो गुजरात में 2000 मेगावाट सौर क्षमता को चालू करने वाली कंपनी भी बन गई है। नेक्स्ट nationalnews है, एनटीपीसी ने बिहार में 220 megawatt Barauni thermal power station stage one परियोजना को बंद किया है। तो एनटीपीसी लिमिटेड ने बिहार में स्थित अपने Barauni thermal power station stage one को 31 मार्च 2024 से स्थायी रूप से बंद करने की आधिकारिक घोषणा की है। बंद में इकाइयां 6 और 7 शामिल है, साथ ही सभी सहायक प्रणालियां सिवाय C H P shift switch yard S डाइट और डाउनशिप के। एनटीपीसी का लक्ष्य 2032 तक कुल स्थापित क्षमता 130 गीगावाट प्राप्त करना है। एनटीपीसी ने दिसंबर 2018 में बिहार राज्य विद्युत उत्पादन कंपनी से बैरोन थर्मल पावर स्टेशन का अधिग्रहण किया है। क्लियर? नेक्स्ट nationalnews की अगर हम बात करें तो अभी वन संरक्षण समिति के प्रमुख अपॉइंट किए गए हैं पूर्व न्यायाधीश नजमी वजीरी। तो दिल्ली वन संरक्षण समिति के प्रमुख किसको अपॉइंट किया गया? नजीम वजीरी को। समिति राष्ट्रीय राजधानी में जंगलों की सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित करती है। यह निर्णय विभिन्न सरकारी विभागों के पूर्व सहयोग न करने की चिंताओं के बाद लिया गया। इस पहल का उद्देश्य इन महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा करना है। क्लियर? नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इकसठवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस जो 5 अप्रैल को पूरे भारत में मनाया गया है। इसका पर्पस क्या है? जो समुद्री क्षेत्र है उनकी अर्थव्यवस्थाओं को और ज्यादा उजागर किया जा सके और ज्यादा स्ट्रांग बनाया जा सके। तो एसएस लॉयल्टी भारत के पहले स्वदेशी जहाज की मुंबई से लंदन की पहली यात्रा 5 अप्रैल 1919 को हुई थी। तभी से हम 5 अप्रैल को या उसी की याद में हम क्या बनाते हैं, राष्ट्रीय समुद्री दिवस। तो 5 अप्रैल को इकसठवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया। 2024 के लिए राष्ट्रीय समुद्री दिवस की अगर मैं थीम की बात करूं तो सतत शिपिंग चुनौतियां और अवसर हैं। नेक्स्ट है राष्ट्रीय हस्त निर्मित दिवस 2024। तो 6 अप्रैल को जो हस्त निर्मित है, हैंडमेड चीजें हैं, जो कॉटेज इंडस्ट्री है, उसको बढ़ावा देने के लिए कुशल व्यक्तियों को, कारीगरों को सम्मानित करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। 2024 के राष्ट्रीय हस्तनिर्मित दिवस का विषय एक हस्तनिर्मित उत्पाद खरीदे हैं। यह लोगों को हस्तनिर्मित वस्तुएं खरीदकर स्थानीय व्यवसायों और कारीगरों का समर्थन करने के लिए भी प्रोत्साहित करता है। तो याद रखना, राष्ट्रीय हस्तनिर्मित दिवस 2024 6 अप्रैल को मनाया गया।
नेक्स्ट, राष्ट्रीय पुस्तकालय दिवस 2024 तो 6 अप्रैल को ही हमने क्या मनाया है? पुस्तकालय दिवस मनाया है। समुदाय में पुस्तकालय और पुस्तकालय अध्यक्षों की महत्वपूर्ण भूमिका को सम्मान करने वाला यह दिन है। यह पढ़ने और ज्ञान की उपलब्धता के महत्व पर विचार करने का एक अवसर प्रदान करता है। पुस्तकालय इंटरनेट के उदय के बावजूद आवश्यक संस्थान के रूप में फलते फूलते रहते हैं। नेक्स्ट है, कच्छ गुजरात में बावन साल पुरानी हड़प्पा बस्ती की खुदाई में बेसिकली एक और नई खोज मिली है। तो कच्छ ज़िले के खटिया गाँव के पास पड्डा बेट में एक महत्वपूर्ण पुरातत्व उल्लंघन ने बावन साल पुरानी हड्डी हड़प्पा बस्ती का खुलासा किया। केरल विश्वविद्यालय और विभिन्न अन्य संस्थानों के शोधकर्ताओं को शामिल किया गया था। सहायक प्रोफेसर अभियान जीएस और राजेश एसवी के नेतृत्व में अभियान ने महत्वपूर्ण साक्ष्य उजागर किए। प्राप्त निष्कर्ष क्षेत्र में प्रारंभिक हड़प्पा बस्तियों के सांस्कृतिक निर्माण पर प्रकाश डालते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है एसजेवीएन को उत्कृष्ट कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के लिए सम्मानित किया गया है। तो अवार्ड्स एंड रिकग्निशन से है। एसजेवीएन लिमिटेड को पंद्रहवें सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 में दो प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। पुरस्कार निर्माण उद्योग विकास परिषद द्वारा दिए गए। एसजेवीएन को कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व में उसके उल्लेखनीय योगदान के लिए मान्यताएँ दी गई हैं। एसजेवीएन की सामाजिक और पर्यावरणीय पहलुओं के प्रति प्रतिबद्धता को यह मान्यता रेखांकित करती है। क्लियर? तो ये थे कुछ हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs जो हमने डिस्कस किए। नाउ एक बार क्विक समरी रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या क्या आज की क्लास में पढ़ा है। सबसे पहले हमने अंतर्राष्ट्रीय समाचार में अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस के बारे में चर्चा की, जो पाँच अप्रैल को मनाया गया। उसके बाद हमने देखा सिंगापुर, डेनमार्क और अमेरिका व्यापार के लिए दुनिया के सबसे अच्छे स्थान है यूरोपियन यूनियन की रिपोर्ट के अनुसार। आरबीआई ने सट्टे को रोकने के लिए मुद्रा डेरिवेटिव नियमों में को स्थगित किया है। उसके साथ साथ हमने पढ़ा था कि recently young global leader community में गोयनका सात भारतीयों में शामिल है। आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर राकेश मोहन को वर्ल्ड बैंक ग्रुप की आर्थिक सलाहकार पैनल के रूप में नियुक्त किया गया है और यूरिया आयात समाप्त करने की योजना किसने बनाई है? 2025 तक मनसुख मांडविया ने। मीनस शाह एनसीडीएफआई के अध्यक्ष चुने गए। आरबीआई ने आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक और एलआईसी एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस पर अभी जुर्माना लगाया है कुछ नियमों को न मानने के लिए। उसके साथ साथ आरबीआई ने एक्सचेंज ट्रेडेड फॉरेक्स डेरिवेटिव के नए नियमों के कार्यान्वयन को स्थगित किया है। उसके साथ साथ हमने जम्मू कश्मीर बैंक और पेमेंट इंडिया मार्ट के बेसिक पेमेंट मार्ट इंडिया के जॉइंट वेंचर को देखा था, जिन्होंने वर्चुअल एटीएम सुविधा की शुरुआत की है। उसके साथ साथ हमने देखा था कि यूएनईएस सीएपी ने रिपोर्ट जारी की है, जिसमें कहा है कि 2030 में गर्मी के तनाव के बीच भारत को दैनिक कामकाजी घंटों में 5.8 परसेंट की कमी देखने को मिलेगी। उसके साथ साथ मकसद में विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। डर्मिन, जर्मनी के एस्ट्रिड शोमेकर को सीबीडी के कार्यकारी सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है और मुद्रास्फीति आरबीआई के अनुसार 2025 में 4.5 रहने का अनुमान है। उसके बाद रक्षा में अगर हम बात करें तो सागर कवच एक्सरसाइज हमने देखी जो लक्षद्वीप में कंडक्ट की जाएगी। उसके साथ साथ हमने एसएफसी और डीआरडीओ को इसे देखा जिन्होंने अभी अग्नि प्राइम मिसाइल का सक्सेसफुली अनावरण किया है। भारतीय सेना ने आकाशीय नियंत्रण रिपोर्टिंग सिस्टम को शामिल करना शुरू किया है। इंडियन एयरफोर्स को पहला स्वदेशी क्रैश फाइटर टेंडर मिला है। उसके साथ साथ वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ाना भारतीय सेना ने आकाश तीर प्रणाली को शामिल किया है। नेक्स्ट साइंस एंड टेक्नोलॉजी से हमने देखा कोरिया के कृत्रिम सूर्य ने 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस पर प्लाज्मा बनाए रखने का रिकॉर्ड बनाया है और छोटे द्वीप डिजिटल राज्यों पर यूएनडीपी रिपोर्ट छोटे द्वीप विकासशील राज्यों के लिए डिजिटल परिवर्तन पर प्रकाश डालती है। स्पोर्ट्स से हमने देखा मीराबाई चानू पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक बनी है। Bilkis Mir Paris Olympic jury में पहली भारतीय महिला बनी और विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2024 के बारे में भी हमने चर्चा की। उसके साथ साथ हमने देखा नेक्स्ट कार 19 राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत की पहली स्वदेशी CAR T cell therapy launch की है। अडानी ग्रुप से हमने देखा था कि अभी वो पहली कंपनी बन गई है 10,000 मेगावाट रिन्यूएबल एनर्जी बनाने वाली भारत में। एनटीपीसी ने बिहार में 220 मेगावाट की Barauni thermal power station stage one परियोजना को पूरी तरह से क्या किया है, बंद किया है। और पूर्व न्यायाधीश नजमी वजीर को दिल्ली वन संरक्षण समिति के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। इकसठवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस पाँच अप्रैल को मनाया गया, राष्ट्रीय हस्तनिर्मित दिवस, राष्ट्रीय पुस्तकालय दिवस और उसके अलावा हमने देखा उत्खनन से गुजरात के कच्छ में बावन साल पुरानी हड़प्पा बस्ती का पता चला है। पुरस्कार से हमने देखा है एसजेवीएन ने बेसिको एसजेवीएन को उत्कृष्ट कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के लिए पुरस्कृत किया गया है। क्लियर? तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण Current Affairs जो हमने डिफरेंट राष्ट्रीय समाचार, पुरस्कार सम्मान, उसके साथ साथ हमने साइंस और टेक्नोलॉजी से खेल समाचार, nationalnews डिस्कस की, अवार्ड से, पुरस्कारों से, रिकग्निशन से और डिफेंस से भी हमने कुछ महत्वपूर्ण न्यूज या महत्वपूर्ण Current Affairs पर चर्चा की है। सो, उम्मीद करता हूँ तुम्हें ये सेशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।